और आईए शुरुवात एक एहम खबर के साथ करते हैं देश की अर्थ विवस्था में मंदी के गहराने का संकेत देने वाली बुरी खबर आई है फिर से एक बार और द्योगिक उत्पादन के ताजा आंकलों के मुताबिक अगस्त 2019 में IIP यानि Index of Industrial Production में एक दश्मलों एक फीसदी की गिरावट दर्श की गई है पिछले साल के अगस्त महीने में IIP में चार दश्मलों आट फीसदी की व्रिद्धी दर्श की गई थी जबकि इस साल अगस्त में इसमें गिरावट देखने को मिली है अगस्त 2019 के दौरान Manufacturing सेक्टर में भी एक दश्मलों दो फीसदी की गिरावट दर्श की गई IIP में Manufacturing सेक्टर का हिस्सा 77 प्रतिशत होता है इसके लावा अगस्त 2019 के दौरान बिजली के उतपादन में भी 0.9 फीसदी की गिरावट आई है जबकि माइनिंग में 0.1 फीसदी की बेहद मामूली ग्रोध देखने को मिली है और इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए चलते हैं न्यूस रूम जहां मौजूद हैं हमारे न्यूस एडिटर विपलव राही और सलाहकार संपादक पंकर शिवास्तर पंकर जी जी शुबरा एक बहुती गंभीर ये संकेत है हाना कि सरकार ये बात स्विकार नहीं कर रही है कि देश मंदी के किसी दुश्यक्र में फसा हुआ है लेकिन हर दिन कोई नया आकड़ा आता है जो चिंता में डालता है आज फिर ये जो अद्योगिक उत्पादन सूचकांक है एक दशमलो एक फीजदी गिर गया है ये आधिकारी का अकड़ा है सरकार का अकड़ा है तो हम समझ सकते हैं कि कितना ये गंभीर मसला है और बाजार में क्या कुछ चल रहा है उसकी और एक इशारा है जिसको ज्यादा बेहतर तरीके से समझाएंगे हमारे न्यूज एडिटर विपलव राही विपलो जी ये जो पूरा मसला है जो एक दशमलो एक फीजदी घर्टे की बात आ रही है इसको कितना आप गंभीर मानते हैं ये मसला दरसल बहुत गंभीर है क्योंकि इससे कुछी दिनों पहले जो आठ कोर सेक्टर्स के आंकड़े आये थे वो भी नेगेटिव थे यानि जो मुख्य ऐसे आठ महत्पूर्ण अर्थव्यवस्था के सेक्टर्स जो हमारी एकोनामी को सपोर्ट करते हैं उनमें भी आधा फीजदी की गिरावट दर्ज की गई थी पिछले साल के मुकाबले और आज जो आंकड़े आये हैं ये आंकड़े भी बता रहे हैं कि अर्थव्यवस्था में जो दिक्कत है जो मंदी है वो बहुत गहरी होती जा रही है क्योंकि अगस्त दोहजार अठारह में इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का जो इंडेक्स है उसके मुकाबले 1.1% की जो गिरावट है ये ऐसा नहीं है कि कुछी क्षेत्रों में है जो आज आंकड़े बता रहे हैं कि 23 इंडस्ट्री ग्रूप्स में से 15 में ये गिरावट देखने को मिली है मतलब ज्यादातर सेक्टर गिरावट के शिकार हैं और आटो मोबाइल सेक्टर का जैसे आंकड़ा आता रहा है आज सियाम के आंकड़े आए हैं वो भी यही बता रहे हैं और ये आंकड़ा आज जो सरकार ने रिलीज किया है वो भी बता रहा है कि सबसे ज्यादा और एक्विप्मेंट के क्षेत्र में उसमें भी करीब करीब 22 फीजदी 21.7 फीजदी की गिरावट दर्ज की गई है और तीसरी जो चिंता की बात है अधर मैनुफैक्टरिंग सेक्टर में भी माइनस 18 परसेंट की गिरावट है यानि ये वो क्षेत्र हैं मोटर वेहिकल्स को म आना जाता है मंदी का सबसे अच्छा इंडिकेटर क्योंकि अगर मंदी आती है तो लोग सबसे पहले जिन चीजों को खरीबना बंद करते हैं या फैसला टाल देते हैं खरीबने का उसमें एक गाड़ी है जो अनिवार नहीं है तो लोग उसको टाल देते हैं इससे पता चल कि जब कई चेटरों में कई कमपनीों में उत्पादन में कटवती की जा रही हो उस वक्ट is capacity का expansion नहीं हो रहा और जब expansion नहीं हो रहा तो नई machinery की equipment की मांग जरूरत कम हो रही है और यही हालत other manufacturing की है अगर इसको हम दूसरे तरह से इन ही आकड़ों को देखें जो इन ही सरकारी आकड़ों में अलग-अलग ब्योरा दिया जाता है sector wise किस तरह के use हैं उस product के उसके हिसाब से तो इसमें भी बहुत चिंता वाली बात नजर आती है क् capital goods जो section है products का उसमें 21% की गिरावट है अब यह capital goods भी machinery से जुड़े हुए मतलब वह चीजें जिनके जरिये आप उत्पादन बढ़ाते हैं उसके अलावा infrastructure और construction में माइनस 4.5 की growth rate है यानि negative growth rate infrastructure और construction में भी है और एक चिंता की बात उसमें क्या है कि अभी हमारा नवरात्र खत्म हुआ जो consumer durables के market के लिए बूम का पिरेड माना जाता है उस दोरान लो consumer durable यानि fridge washing machine ऐसी चीज़ है उसमें क्या है कि उसमें भी negative growth rate दर्ज की गई है उसमें 9.1 नौ दश्मलों एक फीजदी की गिरावट दर्ज की गई है consumer durable में तो इस तरह से अगर आप देखें तो यह चौतरफा गिरावट है यह क बाजार में इसलिए सावान भरा हुआ है लोग खरीद रही सकते जब खरीद रही सकते तो कमपनिया नया उत्पादन आखिर करें कैसे और नया उत्पादन नहीं करेंगे तो फिर machine क्यों खरीदेंगे तो एक पूरा यह दुश्यक्र है जो मंदी की सबसे बड़ी एक पहच है और सबसे दुर्भागे की बात यह है कि सिर्फ दो हफ्ते बाद इस देश में दीवाली का त्योहार है जबकि जैसा विपलो ने बताया कि बहुत खरीदारी इस समय होती है और इस बार तो चीनी जालरों के बहिश्कार का भी कोई आवहन नहीं दिखता है चीन के लिए ही आप इस बार भगवान राम के अयुद्या वापसी का जश्ट मनाएंगे यह है मसला